बिग बॉस 16 का गरांड फिनाले अब बस कुछ ही गंटे दूर है मैंने आपको ये बता दिया कि कौन कौन सी परफॉर्मेंस होने वाली है कौन किस पे डांस करने वाला है लेकिन एक और बड़ी खबर आई है सेट से कि प्रियांका जहर चौधरी जिनको जनता का इतना प्यार मिला है और MC स्टैंड जो वोटिंग ट्रेंड में सबसे आगे चल ले हैं इन दोनों में से कोई भी बिग बॉस 16 का विजेता नहीं बनेगा आए जानते क्यों, क्या वजा है तो पहले तो आपने पांच कंटेस्टेंट्स की बात कर लेते हैं अर्चुना गौतब जो बहुत ही मुफट हैं जिन्होंने लोगों को बहुत एंटेटेन किया शालीन मनोट जिन्होंने अपनी प्यारी सी परस्नालिटी से फेक हो या फिर या लोग क्या फरक पड़ता है टॉप फाइफ में तो आए गए हैं इसके बात बात करते हैं शेफ ठाकरे की जो बिग बॉस 16 मराठी के विनर रह चुके हैं और अपनी जन्ता को उन्होंने इतना प्यार दिया और उनसे उतना ही प्यार वापस पाया प्रियांका चहर चौधरी अकेली खेली अकेले खेलने के दम पे यहां तक आई और MC स्टैन भले ही बहुत लोगों को उनका नाम नहीं पता था लेकिन हाँ जब वो एक बार बिग बॉस के घर के अंदर आये सब को पता चल गया कि कितने जादा famous contestant है वो अब बात आती है कि कौन जीतेगा voting trend में तो सबसे आगे प्रियांका शिव MC स्टैन या फिर MC स्टैन प्रियांका शिवी है लेकिन जो खबर आई है वो ये कह दी है कि तीनों में से कोई भी वेजेता नहीं बनेगा उसका कारण ये है कि दोस्तों हमें सब को बहुत अच्छे से पता है कि जब बिग बॉस चालू हुआ था तो एक बिग बॉस में बहुत बड़ी statement बोली थी उन्होंने कहा कि इस बार जो पंदरा सीजन में कभी नहीं हुआ वो इस बार होगा कि बिग बॉस खुद भी गेम खेलेंगे जी हां बिग बॉस खुद इस गेम में इस तरीके से इंवाल्व हुए कि चीज़े रोल अप होती गए लडाईयां लगवाई लोगों से चुगली करी लोगों की चुगली सुनी भी और ये भी पूछा कि ऐसा कौन सा सदस से है जो आपको लगता है कि घर से बाहर निकाल देना चाहिए या फिर उस घर में रहने को डिजॉब नहीं करता है बिग बॉस ने भी कोई ऐसी हरकत as a gamer नहीं छोड़ी जो और सारे contestant ने छोड़ दी हो सारा काम किया बिग बॉस ने भी तो अब जो खबर आई है उससे आप seriously चौक जाओगे कि बिग बॉस 16 की ट्रोफी जाने वाली है खुद बिग बॉस को क्योंकि जितना शांदार गेम उन्होंने खेला है उत्ता तो सच में किसी ने भी नहीं खेला है निम्रित को और आलोवालिया को पहले ही दिन उन्होंने बना दिया कैप्टन उसके बाद दूसरे हफते फिर एंड में टिकेट टू फिनाले दे दिया और फिर धीरे से उनको घर से बाहर कर दिया और इतनी चतुराई से बिग बॉस ने ये गेम खेला कि किसी को भनाखी नहीं पड़ी तो जो खबर आई है वो यही है कि इस बर क्योंकि शो बहुत ही जादा अलग है इसलिए बिग बॉस 16 की जो ट्रॉफी है वो जाने वाली है खुद बिग बॉस को अब देखते हैं इस खबर में किती सचा ही है ये 12 बजे रात को तो कल पता चली जाएगा कि किस के पास ट्रॉफी जाती है और अगर ऐसा हुआ तो मैं इत्ता शोरू की ट्विटर पे धमाल मचने वाला है तब तक के लिए आप देखते रहे हैं चली खजाना अगर अभी तक आपने चली खजाना को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंद करिए थांक्यू